दोस्तों, स्वागत है आपका Namaste India news में। मैं हूं आपका दोस्त नवीन शर्मा। हम बात कर रहे हैं आज पेश हुए बजट की। दोस्तों, बड़ा अपडेट है आज का। आज मोदी सरकार ने बजट पेश किया है पूर्ण बहुमत की सरकार आने के बाद। तो जान लेते हैं कि आपके लिए उसमें क्या क्या है और क्या सौगातें दी है उन्होंने आम आदमी को, किसानों को और एक मिडिल क्लास को। आइए जानते हैं इस लेटेस्ट अपडेट को विस्तार से। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा, आपने अपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जिससे अपडेट रहे आप देश की सभी कैटेगरी की अपडेट एवं अलर्ट खबरों से। चलते हैं अपडेट की ओर, जान लेते हैं आप बजट 2019 का लेटेस्ट अपडेट। दोस्तों, प्रचंड बहुमत पाने वाली मोदी सरकार ने आपको क्या दिया, दस पॉइंट में जाने। गांव, गरीब और किसान तथा प्रत्येक नागरिक के जीवन को अधिक सरल बनाने के लक्ष्य के साथ पेश किए गए नरेंद्र मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल के पहले आम बजट में अर्थव्यवस्था को गति देने के लिए मीडिया, विमानन, बीमा और एकल ब्रांड खुदरा क्षेत्र में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई के नियमों को उदार करने का प्रस्ताव किया गया है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के बजट भाषण की दस बड़ी बातें। दोस्तों, पहला है, बैंक खाते से एक करोड़ रुपए से अधिक की निकासी पर दो प्रतिशत की दर से टीडीएस लगाया जाएगा। पेट्रोल डीजल पर एक्साइज ड्यूटी एक रुपया बढ़ा, सोने पर ड्यूटी दस से बारह दशमलव पाँच फीसदी होगा। पंद्रह लाख के घर पर अब तीन दशमलव पाँच लाख रुपए ब्याज में छूट दी जाएगी। पाँच करोड़ के ऊपर सालाना आय वालों पर अब सात फीसदी और दो से पाँच करोड़ की सालाना आय वालों पर तीन फीसदी और सरचार्ज लगेगा। वहीं सालाना पाँच लाख रुपए से कम आय वाले को कोई इनकम टैक्स नहीं देना होगा, यानी कि पाँच लाख जो इनकम टैक्स दर थी वह लागू कर दी गई है। अब कार्यक्रम की रफ्तार तेज की जाएगी और लाल फीताशाही को कम किया जाएगा। डेढ़ करोड़ रुपए से कम के सालाना कारोबार वाले तीन करोड़ खुदरा कारोबारियों एवं दुकानदारों को प्रधानमंत्री कर्मयोगी मानधन योजना के तहत पेंशन योजना का लाभ भी प्रदान किया जाएगा। असंगठित क्षेत्र के कामगारों के लिए शुरू की गई प्रधानमंत्री श्रमयोगी मानधन योजना को अब तीस लाख कामगारों को अपनाना होगा। इस योजना को अपनाने वाले कामगारों को साठ साल की आयु के बाद तीन हजार रुपये प्रति माह पेंशन की सुविधाएं उपलब्ध होगी, मासिक पेंशन उपलब्ध होगी। बीते वित्त वर्ष में देश में चौसठ दशमलव सैंतीस अरब डॉलर का एफडीआई आया है, जो इससे पिछले वित्त वर्ष आने से दो हज़ार सत्रह अट्ठारह से छह प्रतिशत अधिक है। मैं इस लाभ को बेहतर करने का प्रस्ताव करती हूँ, जिससे भारत को विदेशी निवेश के लिए और अधिक आकर्षक गंतव्य बनाया जा सके। बीमा क्षेत्र के मध्यस्थ इकाइयों के लिए सौ प्रतिशत एफडीआई की मंजूरी दी जाएगी। साथ ही एकल ब्रांड खुदरा क्षेत्र में स्थानीय खरीद के नियमों में ढील दी जाएगी। अभी एफडीआई नीति के तहत बीमा क्षेत्र में उनपचास प्रतिशत एफडीआई की अनुमति है। इसमें बीमा ब्रोकिंग, बीमा कंपनी, तीसरा पक्ष प्रशासन, टीपीए, सर्वेयर और नुकसान आकलनकर्ता शामिल है। सरकार का मकसद हमारे नागरिकों के जीवन को अधिक सरल बनाना है। यह सूचना देते हुए प्रसन्न हूं एवं संतुष्ट हूं कि भारत को दो अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को खुले में शौच करने मुक्त घोषित किया जाएगा। किराए वाले मकानों को प्रोत्साहन देने के लिए कई सुधार किए जाएंगे। मौजूदा कानून काफ़ी पुराने हैं, क्योंकि वे पट्टे देने वाले और पट्टा लेने वाले को संबंध में समस्याओं को ढंग का निदान नहीं कर पाते। श्रम कानूनों को सरल कर चार कानून संहिता की जाएगी। इसका मकसद रिटर्न दाखिले और पंजीकरण का मान्यकरण करना होगा और विवादों की घटना है। स्वयंसेवी समूह की प्रमाणिक महिला सदस्य का जनधन खाता होगा और उन्हें पाँच हज़ार रुपये के ओवर ड्राफ्ट की सुविधा भी दी जाएगी, यानी कि पाँच हज़ार रुपये वो एक्स्ट्रा निकाल सकती है तय रकम से।
2022 तक प्रत्येक ग्रामीण परिवार में बिजली का कनेक्शन और स्वच्छ ईंधन आधारित रसोई सुविधा होगी। जो लोग कनेक्शन नहीं लेना चाहते उन्हें छोड़कर 2022 तक प्रत्येक ग्रामीण परिवार में बिजली कनेक्शन और स्वच्छ ईंधन आधारित रसोई सुविधाएं उपलब्ध होगी। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तीसरे चरण में अस्सी हज़ार दो सौ पचास करोड़ रुपए के अनुमानित लागत के एक लाख पच्चीस हज़ार किलोमीटर सड़कें बनाई जाएंगी। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत दो हज़ार उन्नीस बीस से दो हज़ार इक्कीस बाईस तक पात्रता रखने वाले लाभार्थी को एक दशमलव पंचानवे करोड़ मकान मुहैया कराए जाएंगे। इनमें से रसोई गैस, बिजली एवं शौचालय जैसी सुविधाएं उपलब्ध होगी। तो दोस्तों, यह प्रमुख दस मुद्दे और दस पॉइंट जिसमें हमने समझा मोदी सरकार के लेटेस्ट बजट को। तो आशा है आप समझ गए होंगे। फिर भी आपके मन में कोई प्रश्न हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें ताकि सब लोग अपडेट रह सके आज की इस बड़ी news से और सावधान सतर्क रह सके। इस वीडियो में इतना ही, फिर आपके लिए उपस्थित होंगे नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। Namaste india.